Friends, आज हम बनाने वाले हैं kacche kele ki sabji, जो बहुत ही टेस्टी होती है, बहुत ही आसानी से आप इसे बना सकते हैं। कच्चे केले को छीलकर पानी में रखना है। यदि आप बिना पानी के रखेंगे तो कच्चे केले जो हैं वो काले होने लगते हैं। तो पहले छीलने के बाद पानी में रखिए और इसके बाद ही आप इसके पीसेस कट करिए। केले का जो भी शेप आप देना चाहते हैं, जो अपने मनपसंद पीसेस में केले को कट करके रख लीजिए और इसके बाद हम इसके सब्ज़ी बनाने शुरू करेंगे। तो मैंने यहाँ पे चार केले लिए हैं, चारों केले को हम यहाँ पर काट कर तैयार कर लेंगे। इसके साथ हमें चाहिए दो टमाटर और एक प्याज। प्याज मीडियम साइज़ का लेंगे। तो केले हमने कट कर लिए हैं सारे केले को और इसके बाद हमें दो टमाटर की प्यूरी तैयार करना है। तो टमाटर को हम बीच से कट करके प्यूरी तैयार कर लेंगे। टमाटर पके हुए हैं तो आसानी से पिस जाते हैं, तो इसकी प्यूरी हम तैयार करेंगे। और एक मीडियम साइज का प्याज हमें लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने प्यूरी तैयार कर ली है। अब हमें सब्ज़ी बनाना है। कढ़ाई को हम गर्म करेंगे। कढ़ाई में हमने दो चम्मच तेल डाला है, आधा छोटा चम्मच सरसों के दाने और आधा छोटा चम्मच जीरा का तड़का लगाएंगे। एक जो प्याज हमने बारीक कट करके रखे हैं उसे हमें तेल में डालना है और इसे लगभग दो मिनट तक सॉफ्ट होने तक पका लेना है। हल्का कलर आ जाए, हल्का गोल्डन टाइप का कलर आ जाए तो हमें प्याज को उतना देर तक हमें पकाना है। तो फ्लेम को आप मीडियम रखिए ताकि प्याज अच्छे से पक जाए। और इसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाले हमने यहाँ पर पाउडर लिए हैं। यदि आपके पास पाउडर नहीं है तो आप मसाले को पीस सकते हैं, पीस कर, या फिर अगर पाउडर है तो पानी में डालकर घोल तैयार कर लीजिए। मैं यहाँ पे डायरेक्ट डाल रही हूँ। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर यूज़ किया है। इसे मैं अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। थोड़ी देर तक हम इस मसाले को भून लेंगे ताकि प्याज के साथ साथ मसाले भी भुन जाएं। यहाँ पर हमें फ्लेम को लो कर देना है, बिल्कुल लो कर देना है ताकि जो मसाले हैं वो जले नहीं। और इसके साथ में अदरक और लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच सरसों के दाने का पेस्ट मैं यहाँ पे तैयार कर रही हूँ और इसे हमने यहाँ पे डाला हुआ है। यदि आप सरसों नहीं खाते हैं तो सरसों को स्किप कर दीजिए, लहसुन और अदरक का ही पेस्ट यूज़ कीजिए। और इसे हमें ढककर लगभग दो मिनट और पकाना है जब तक कि मसाले अच्छे से पक न जाएं। तो आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से पक गया है। अब यहाँ पर हमें नमक डालना है और टमाटर की प्यूरी डालेंगे। टमाटर की प्यूरी जो हमने तैयार किए हैं वो हमें यहाँ पर डालना है। मसाले अच्छे से तैयार हो गए हैं तो हमें यहाँ पर टमाटर की प्यूरी हम ऐड करेंगे।
और इसके साथ ही हम यहाँ पे नमक डालेंगे और आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर हम यहाँ पे डालेंगे और इसके साथ टमाटर की प्यूरी भी ऐड कर देंगे। और इसके बाद मसाले को हमें तब तक भूनना है जब तक कि टमाटर की प्यूरी अच्छे से पक ना जाए। तो थोड़ी देर ग्रेवी गाढ़ा होने तक हमें इसे पकाना है। सूखा मसाला डालने के बाद थोड़ा जलने लगता है, इसलिए प्यूरी को तुरंत डाल देंगे और इसे थोड़ी देर और हम पकाएंगे। और नमक भी हम यहीं पे डालेंगे। नमक स्वाद अनुसार डालिए, जिस क्वांटिटी में आप सब्जी बना रहे हैं उसी हिसाब से। तो नमक हमने, हमने यहाँ पे चार केले बनाए हैं, तो उस हिसाब से लगभग डेढ़ चम्मच हम यहाँ पे नमक यूज़ कर रहे हैं। अपने सब्जी के हिसाब से जितने आपने क्वांटिटी ली है उस हिसाब से नमक डालिए। और मसाले को थोड़ी देर हम और पकाएंगे। बीच में अगर ऐसा लगता है कि मसाले सूख रहे हैं तो थोड़ा सा हम आधा कटोरी पानी और डाल सकते हैं ताकि मसाले जो हैं वो अच्छे से पक जाएं। अब हमें ढक्कन ढक देना है, मसाले को पकने देना है। फ्लेम को लो ही रखना है ताकि मसाले अच्छे से पके। और थोड़ी थोड़ी देर में आप चेक कर लीजिए, देखिए मसाले पक चुके हैं। यहाँ पर मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी, लगभग आधा कटोरी पानी डालकर थोड़ी देर और पकाएंगे ताकि मसाले जो हैं वो अच्छे से पक जाए। तो ढक्कन ढक के ही थोड़ी देर और पका लीजिए, थोड़ा सूखेगा तो हम इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं थोड़े से पानी डालने के बाद मसाला और अच्छे से पक गया है। अब हमें मसाला तैयार है तो अब हमें इसमें केले को डालना है और थोड़ी देर इसे ढककर ही पकाएंगे। केले पकने में टाइम नहीं लग, लगाता है, बहुत जल्दी पक जाता है। तो इसके लिए जब हम खाली कढ़ाई में केले को डालते हैं तो वो चिपक जाता है। तो मसाले को पहले आप तैयार कर लेंगे तो मसाले अच्छे से भुन जाएंगे। इसके बाद आप केले डालते हैं तो ना तो कढ़ाई में चिपकेगा और ना ही ये दिक्कत करेगा, बहुत ही अच्छे से पकेगा। मसाले भी पक जाएंगे और केले भी अच्छे से पक जाएंगे। केले को पकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, ये मतलब दो से तीन मिनट में ही आप देख सकते हैं केले पककर तैयार हो जाते हैं। तो मसाले के साथ पकेंगे तो केले बहुत ही अच्छे से पकेंगे। तो बस हमें सिर्फ इतना करना है कि फ्लेम को लो रखना है और ढक्कन ढक ढक कर ही हर एक मिनट में आपको चेक करना है और सब्जी को हिलाना है। बस ऐसे ही करके तीन चार बार ही आप ढक्कन ढक के करेंगे तो सब्जी तैयार हो जाएगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, सब्जी अच्छे से पक के तैयार हो जाएगी। तो बस हमें तीन से चार मिनट तक और सब्जी को पका लेना है। आप देख सकते हैं सब्जी थोड़ा सा सूखा जैसा हो गया है, मतलब सब्जी अब रेडी होने वाला है, लगभग आधा पक चुका है। थोड़ा सा यदि आपको ज़रूरत लगे तो थोड़े से पानी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आधी छोटी कटोरी पानी डाल रही हूँ और इसके बाद इसे ढक्कन ढककर थोड़ी देर और पका लेती हूँ ताकि केले जो है वो बिल्कुल अच्छे से पककर तैयार हो जाए। Kele ki Sabzi बहुत ही बेनिफिट होती है खाने से, तो केले को खाना चाहिए कि इसलिए Kele ki Sabzi ज़रूर बनानी चाहिए, हमारे हेल्थ के लिए अच्छा है। आप चम्मच से दबाकर चेक कर सकते हैं कि केला पका है या नहीं पका है। मैंने यहाँ पे चेक कर लिया है, केला पक चुका है। थोड़ी देर हम ढक्कन ढककर थोड़ी देर और पकाएंगे। उसके बाद फ्लेम को बंद करके ढक्कन ढककर ही एक से डेढ़ मिनट तक बंद करके ही छोड़ देंगे ताकि सब्ज़ी अच्छे से तैयार हो जाए। तो आप देख सकते हैं सब्ज़ी बिल्कुल रेडी हो चुका है, बिल्कुल खाने लायक हो चुका है। इसे रोटी पराठे के साथ आप कैसे भी चावल के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में। और थोड़े से कटे हुए धनिए के साथ आप इसे थोड़ा सा गार्निशिंग कर दीजिए और बिल्कुल सब्जी रेस्ट तैयार हो चुका है। अब इसे ढक्कन ढककर थोड़ी देर रेस्ट करने दे दीजिए और इसके बाद सब्जी रेडी है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आ रहा हो तो video को लाइक comment ज़रूर कीजिएगा। साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी Subscribe करके bell icon press कर दीजिएगा। ऐसे ही Easy Aur Tasty Sabzi या टेस्टी recipe देखने के लिए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.